अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बनाएंगे रमजान स्पेशल चना दाल पकोड़े। माशाल्लाह खाने में बहुत ही लाजवाब लगते हैं और बहुत ही मिनटों में बन भी जाते हैं। बहुत ही आसानी हो जाती है रमज़ान महीने में इस तरह के pakodey बनाने में। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए फिर हम बिस्मिल्लाह करके स्टार्ट कर लेते हैं रेसिपी। सबसे पहले मैंने देखिए चना दाल का इस्तेमाल करी हूँ। इसे मैंने तीन घंटे पानी में भिगो के रखी थी। फिर मैंने इसका पूरा पानी निकाली हूँ, बिल्कुल भी हमें पानी नहीं रखना है। अभी हम इसे मिक्सर के जार में पीस के ले लेंगे। अभी हमें इसे बारीक नहीं पीसना है, जाड़ा मोटा हम इसे पीस के ले लेंगे। अभी हम इसका मसाला बना के ले लेंगे। मैंने नौ से दस मैंने ले ली हूँ हरी मिर्च। हरी मिर्च आप तीखे के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिर मैंने ले ली हूँ दस से बारह लहसुन की कलियाँ। एक चम्मच ले लेंगे हम ज़ीरा, हरा धनिया। अभी हम इसे मिक्सर के जार में पीस के ले लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें इसे दरदरा पीस के लेना है, एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। अभी हमने जो दाल पीस के रखे थे चने की, उसमें हम इसमें डाल देंगे। अभी हम इसमें डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया। फिर डाल देंगे हम दो मीडियम साइज़ की प्याज लंबी लंबी कटिंग करके। अभी हम मैंने देखिए मूंग की दाल का इस्तेमाल करी हूँ, इसे हमें पीस के नहीं डालना है। इसी तरह से मैंने इसे भिगो के रखी थी मूंग की दाल को। अभी हम इसमें दो चम्मच डाल देंगे। आप इसमें डालिएगा ज़रूर, इससे ज़रा माशाल्लाह इसका जो टेस्ट है और भी बढ़ जाता है। अभी हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक जो है आप आपके टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिएगा। अभी हम इसे मिक्स कर लेंगे। आप इसमें मूंग की दाल डालिएगा ज़रूर, इससे ज़रा टेस्ट अलग हो जाएगा और भी बढ़ जाएगा इसका टेस्ट। अभी हम इसमें डाल देंगे चावल का आटा दो चम्मच भर के। ये भी आप इसमें डालिएगा ज़रूर, इससे ज़रा हमारे जो pakodey हैं बहुत ही क्रिस्पी बन जाते हैं और उसका जो टेस्ट है और भी बढ़ जाता है। ये देखिए अभी हमने इसे मिक्स कर लिए हैं। अभी हम इसे तल के ले लेंगे। कढ़ाई में हम तेल डाल देंगे। तेल में हम इस तरह से देखिए बड़े बड़े साइज़ के मैंने देखिए इस तरह से इसमें डाल दी हूँ। आपको जो साइज़ के आप इसमें डाल बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं। ये देखिए एक एक करके हम इस तरह से इसमें छोड़ देंगे। आप एक बार इस तरह से बना के देखिएगा, माशाल्लाह बहुत ही क्रिस्पी और जो टेस्ट है इसका बहुत ही बढ़िया आता है। आप इसे पाव के साथ में भी खा सकते हैं, ग्रीन चटनी के साथ में भी खा सकते हैं, टमाटो केचप के साथ में भी खा सकते हैं। इतना इसका जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आता है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रमज़ान महीने में तो बहुत ही आसानी हो जाएगी आपको बनाने में। ये देखिए अभी हम इस तरह का कलर आने के बाद में हम इसे निकाल लेंगे। आप इस पर एक बार बना के देखिएगा, मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले रेसिपी के साथ में। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।